दोस्तों, जिस तरह से रशिया के साथ मिलकर हमने ब्रह्मोस को डेवलप किया, ठीक इसी तरह से अमेरिका के साथ मिलकर भारत कुछ यूएवी डेवलप कर रहा है, जिन्हें कि एयर लॉन्च यूएवी कहा जाता है, यानी कि हवा से किसी फाइटर जेट की मदद से लॉन्च किए जाते हैं। इसको लेकर मैंने आपको पहले खबरें बता दी थी। अभी आपको कुछ ही समय पहले याद होगा कि मैंने एक वीडियो बनाकर आपको स्पेशली ये बताया था कि ये काफी अच्छी गुड न्यूज निकल कर आई है, और वो गुड न्यूज ये है कि भारत के डिफेंस सेक्रेटरी अमेरिका गए हुए हैं और वहां पर उन्होंने बहुत हाई लेवल की एक मीटिंग की है, जिस मीटिंग में ये चर्चा की गई है कि इस ड्रोन को जल्दी से जल्दी डेवलप किया जाए, यानी फास्ट ट्रैक तरीके से इसका डेवलपमेंटल होना चाहिए। हालांकि ये बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगने वाला इसमें, क्योंकि अमेरिका और भारत दोनों ही साथ मिलकर काम कर रहे हैं। जैसे ब्रह्मोस को डेवलप करना ज़्यादा परेशानी वाली बात साबित नहीं हुई थी, क्योंकि रशिया के पास ऑलरेडी एक क्रूज मिसाइल की टेक्नोलॉजी थी। ठीक इसी तरह से अमेरिका के पास इसकी टेक्नोलॉजी है, उन्हें एक्सपीरियंस है। कुल मिलाकर काफ़ी जल्दी और समय के साथ ये प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, अब जो खबर निकल कर आ रही है उसके हिसाब से इस प्रोजेक्ट पर एक्चुअली सीरियस होकर काम किया जा रहा है। अमेरिका हो या फिर भारत हो, इस प्रोजेक्ट को काफ़ी इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है। और मैं आपको बता दूं कि इस प्रोजेक्ट के लिए पहली बार खबरें निकल कर आई है कि 30 मिलियन डॉलर्स पारित कर दिए गए हैं। जी हाँ, इसके रिसर्च एंड डेवलपमेंट के काम के लिए पहली बार 30 मिलियन डॉलर्स की घोषणा हुई है। यानी अभी इनिशियली 30 मिलियन डॉलर्स दिए जाएंगे। वहां पर डीआरडीओ और अमेरिका की टीम, ये दोनों मिलकर एक टीम वर्क करेंगे और साथ ही इसकी रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम पूरा करेंगे। जब ये डेवलप हो जाएगा उसके बाद टेक्नोलॉजी शेयरिंग हो जाएगी ईच अदर, और फिर बाद में इसका मैन्युफैक्चरिंग किया जा सकेगा। वैसे पहले इसको लेकर मैंने कई वीडियोस बना चुका हूँ, आप अगर और डिटेल में जानना चाहते हैं इन्हीं सब चीज़ों को तो आप जाकर देख सकते हैं। बाकी इस समय की सबसे बड़ी खबर यही है कि इसके रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए 30 मिलियन डॉलर्स पारित कर दिए गए हैं। जय हिंद।